स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, वो कार्यक्रम जो आप तक ला रहा है दुनिया भर की वो अहम खबरें जिनका पड़ता है आपकी जिंदगी पर असर। आज दिखाएंगे दुनिया के दो अलग-अलग हिस्सों में चल रही जंग पर ग्राउंड रिपोर्ट्स। लेकिन पहले बात अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव की, जिस पर है सबकी नजर। अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में प्रचार के आखिरी दिनों में रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने बांग्लादेश के हिंदुओं और दूसरे अल्पसंख्यकों पर हिंसा को लेकर जताई चिंता। अमेरिकी हिंदुओं से भी कहा, जीतने पर की जाएगी रक्षा। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं सारिका सिंह। जानेंगे भारत को लेकर ट्रंप ने क्या कहा और वॉशिंगटन में मौजूद बीबीसी संवाददाता से जानेंगे क्या है दिवाली पर दिए ट्रंप के इस संदेश के मायने। लेकिन पहले हेडलाइंस।
ولكن اليوم تيسرت واجا مجرد.
लेबनान के प्रधानमंत्री ने इसराइल पर लगाया हिजबुल्लाह के साथ शांति समझौते की कोशिशों को खारिज करने का आरोप। बीते एक महीने से राजधानी बेरूत समेत लेबनान के कई हिस्सों में हमले कर रहा इसराइल। उत्तर कोरिया ने कहा, तब तक देते रहेंगे रूस का साथ जब तक वो यूक्रेन पर जीत नहीं हासिल कर लेता। उत्तर कोरिया पर लगे हैं अपने सैनिकों को रूस भेजने के आरोप। और कैसे यूक्रेन के आम नागरिकों को आसमान से निशाना बना रहे हैं रूस के ड्रोन्स, दिखाएंगे यूक्रेन से खास रिपोर्ट। अगले हफ्ते होने वाले चुनावों पर पूरी दुनिया की नजर होगी। ये चुनाव है अमेरिका के राष्ट्रपति पद के लिए, जिसमें एक तरफ है पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, दूसरी तरफ है उपराष्ट्रपति कमला हैरिस। और ये दोनों ही भारतीय मूल के अमेरिकियों का समर्थन जुटाने में लगे हैं, जिनकी संख्या वहां की आबादी का करीब एक फीसदी है। लेकिन कैसे हो रहा है ये सब कुछ, करेंगे बात कवर स्टोरी में। रिपब्लिकन पार्टी के राष्ट्रपति उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने बीते रोज जब दिवाली की बधाई दी तो उन्होंने बांग्लादेश के हिंदुओं की बात की। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा, अराजकता में फंसे बांग्लादेश में हिंदुओं, ईसाइयों और अन्य अल्पसंख्यकों के खिलाफ हो रही बर्बर हिंसा की मैं कड़ी निंदा करता हूं। साथ ही डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा कि मैं होता तो ऐसा नहीं होने देता। कमला और जो ने पूरी दुनिया और अमेरिका में हिंदुओं की अनदेखी की है। वादा भी किया उन्होंने कि वो कट्टर वामपंथियों के धर्म विरोधी एजेंडे से हिंदू अमेरिकियों की रक्षा करेंगे। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर मेरे प्रशासन में भारत और मेरे दोस्त प्रधानमंत्री मोदी के साथ साझेदारी को और मजबूत किया जाएगा। और इसी पर चर्चा के लिए वॉशिंगटन से हमारे साथ जुड़ रही हैं बीबीसी संवाददाता दिव्या आर्य। दिव्या, पहले तो डोनाल्ड ट्रंप के इस बयान के चुनावी मौसम में क्या मायने हैं? क्या ये भारतीय समुदाय को लेकर टारगेटेड था वहां पर?
बिल्कुल, क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री मोदी का जिक्र है, दिवाली का जिक्र है, तो ऐसा लगता है कि बांग्लादेशी हिंदुओं को एक बहाना बनाया गया एक वाइडर मैसेज देने के लिए। और ये काफ़ी अहम है क्योंकि इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी रैलियों में भारतीय अमरीकियों को ख़ास तौर पर नहीं संबोधित किया है, कहीं पे भी इसके बारे में नहीं कहा है। और ये भी एक ट्वीट है जिसके ज़रिए उन्होंने ये किया है। पर इससे यहाँ पर रहने वाले जो भारतीय अमरीकी हैं, जो रिपब्लिकन पार्टी के समर्थक हैं, वो बहुत उत्साहित हैं। उन्होंने इस पर रिएक्ट भी किया है क्योंकि उनको पहली बार ऐसा मौका मिला जब रिपब्लिकन पार्टी और डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ऐसा स्ट्रॉन्ग बयान आया है। वहीं कमला हैरिस ने भी दिवाली पर एक छोटा सा पाँच सेकंड का वीडियो ट्वीट किया जिसमें वो एक बच्ची है, दिवाली की दिया जला रही है और कमला हैरिस उनके साथ हैं। लेकिन गौरतलब ये है कि कमला हैरिस अपनी रैलियों में अपने भारतीय मूल, अपने काले मूल का भी इस तरह से खुल के जिक्र नहीं करती हैं। वो एक वाइडर बात कहती हैं कि अमेरिका जो है वो इमिग्रेंट्स का, प्रवासियों का देश है। और मेरे ख्याल से ये वो इसलिए करती हैं ताकि जो उनके समर्थक हैं उन्हें लगे कि हाँ, कमला हैरिस उनकी बात कर रही हैं, लेकिन जिनको उन्हें अपनी तरफ रिझाना है यानी कि वाइट अमेरिकन्स, उनको भी ऐसा ना लगे कि वो सिर्फ अपने मूल के, अपनी आइडेंटिटी के बल पर राष्ट्रपति पद पर पहुंचना चाहती हैं। वहीं ट्रंप के लिए ये बात दूसरे पड़ती है क्योंकि उनका समर्थन वाइट अमेरिकियों का ही है, तो वो अलग-अलग जो वोटर कैटेगरी आइडेंटिटी के बेसिस पे है, जैसे अरब मुस्लिम्स, जैसे भारतीय अमरीकी, उनका विशेष तौर पर जिक्र करते हैं अपनी रैलियों में, जिस जिस जगह वो जाते हैं उसके मुताबिक। और भारतीय अमरीकी की संख्या, जैसा आपने कहा, एक फीसद करीब 48 लाख लोग हैं यहाँ पर, तो ये एक अच्छा खासा अच्छी खासी तादाद है, इसीलिए दोनों लोग उन्हें रिझाना चाहते हैं।
जी जी दिव्या, आप बने रहिए हमारे साथ, हम आपके पास वापस आएंगे। डोनाल्ड ट्रंप की मौजूदगी अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव को काफी दिलचस्प बना रही है। रियल एस्टेट की दुनिया के दिग्गज से अमेरिका के 45वें राष्ट्रपति वो कैसे बने, क्यों विवादों में रहे, नजर डालते हैं उनके अब तक के सफर पर।
इनके समर्थक इन्हें बेहद प्यार करते हैं और विरोधी उतनी ही कड़ी आलोचना। डोनाल्ड ट्रंप ने एक बार फिर से अमेरिकी राजनीति में हलचल पैदा कर दी है। साल 1946 में न्यूयॉर्क के क्वींस में पैदा हुए डोनाल्ड ट्रंप बचपन से ही रियल एस्टेट की दुनिया में पले बढ़े। उनके पिता फ्रेड ट्रंप एक प्रॉपर्टी डेवलपर थे। मिलिट्री स्कूल में पढ़ाई करने के बाद ट्रंप अपने परिवार के कारोबार में शामिल हो गए। वक्त के साथ उनका कद बढ़ता गया और उन्होंने ट्रंप साम्राज्य का विस्तार किया। साल 2004 में आए reality TV show the Apprentice को होस्ट करके ट्रंप ने युवा वर्ग को अपना दीवाना बनाया। इसके एक दशक बाद ट्रंप के अरमान परवान चढ़े और उन्होंने राष्ट्रपति चुनाव में उतरने का फैसला किया। उन्होंने मेक अमेरिका ग्रेट अगेन का नारा दिया और साल 2016 के चुनावों में हिलरी क्लिंटन को मात देकर दुनिया को हैरान कर दिया।
ट्रंप का कार्यकाल काफी विवादित रहा। उन्होंने क्लाइमेट और ट्रेड अग्रीमेंट से हाथ पीछे खींचे, कई मुस्लिम देशों में आवाजाही पर रोक लगा दी, चीन के साथ नई ट्रेड वॉर की शुरुआत की, किम जोंग उन से हाथ मिलाया और मध्य पूर्व के रिश्तों को नया रूप दिया। लेकिन 2020 के चुनावों में उन्होंने अपनी हार और joe biden की जीत को स्वीकार करने से साफ इनकार कर दिया। उनके समर्थकों ने अमेरिकी संसद कैपिटल हिल पर धावा बोल दिया। इसी साल मई के महीने में उन्हें एक पॉर्न स्टार को चुप रहने के लिए पैसे देने के मामले में दोषी पाया गया। मगर चुनौतियों के बावजूद डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर व्हाइट हाउस की दौड़ में मजबूती के साथ मौजूद हैं।
और ट्रंप के सामने है डेमोक्रेटिक कैंडिडेट और मौजूदा उपराष्ट्रपति कमला हैरिस। वकालत की दुनिया से राजनीति में आई कमला देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनने की उम्मीद के साथ चुनावी मैदान में है।
राष्ट्रपति चुनाव की रेस में कमला हैरिस के शामिल होते ही अमेरिकी राजनीति ने एक नई करवट ली। साल 1964 में कैलिफोर्निया के ऑकलैंड में पैदा हुई कमला हैरिस के माता-पिता आप्रवासी थे। उनकी मां भारत से और पिता जमैका से हैं। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से पढ़ाई करने के बाद कमला ने वकालत की दुनिया में कदम रखे। कमला पहले सरकारी वकील और फिर कैलिफोर्निया की पहली महिला ब्लैक और दक्षिण एशियाई मूल की अटॉर्नी जनरल बनी। साल 2016 में वो अमेरिकी सेनेट यानी संसद के उच्च सदन के लिए चुनी गईं। फिर साल 2019 में उन्होंने राष्ट्रपति पद की उम्मीदवारी हासिल करने की कोशिश की। इसमें वो कामयाब नहीं हुई, लेकिन बाइडन प्रशासन में वो अमेरिका की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी।
While I may be the first woman in this office, I will not be the last.
हैरिस को अमेरिका और मैक्सिको की सीमा पर अवैध घुसपैठ और अप्रवासन के मुद्दों से निपटने की जिम्मेदारी दी गई थी। उनके आलोचक कहते हैं कि वो इसमें नाकामयाब रहीं। जुलाई में जब joe biden ने खुद को राष्ट्रपति बनने की दौड़ से अलग किया तो डेमोक्रेटिक पार्टी ने उन्हें डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ उम्मीदवार बनाया और अब दोनों के बीच कड़ी टक्कर है।
और दिव्या हमारे साथ वॉशिंगटन से लगातार मौजूद है। दिव्या, बहुत ही दिलचस्प और कड़ा मुकाबला दोनों कैंडिडेट्स के बीच, आप वहां पर हैं, क्या देख रही हैं, क्या ऑब्जर्वेशन है?
बिल्कुल इतनी कांटे की टक्कर है और सारिका कभी-कभी लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि दोनों जो कैंडिडेट हैं वो एकदम दो छोर के एकदम पोल्स अपार्ट हैं उनकी पर्सनालिटीज़। अगर हम उनकी जो रैलीज़ हैं जब हम उन्हें देख रहे हैं तो हम देख रहे हैं कि उनका लोगों को एड्रेस करने का भी बहुत अलग तरीका है। कमला हैरिस जब बोलती हैं तो जो मुद्दे यहाँ पर सबसे ज्वलंत हैं, चाहे वो अबॉर्शन का मुद्दा हो, चाहे इमिग्रेशन का मुद्दा हो या इकोनॉमी का मुद्दा हो, उनकी स्पीचेज़ उस पर फोकस्ड रहती हैं। उनका स्टैंड उस पर जो है या उनकी सफाई है, जैसे इमिग्रेशन पे कहा जा रहा है कि उन्होंने इलीगल इमिग्रेशन उनके पुराने प्रशासन ने, बाइडन प्रशासन ने नहीं रोका, उसकी सफाई देती हैं।
और लोग उस पर तालियां बजाते हैं। वहीं अगर आप ट्रंप की रैली देखें तो ट्रंप की रैली में बहुत जिक्र पर्सनालिटीज़ का होता है और बहुत ज़्यादा आलोचना बाइडन, जो अब रेस में नहीं है लेकिन प्रशासन के क्योंकि मुखिया थे उनकी, और कमला हैरिस की खास तौर पर, और लोग उसे भी पसंद करते हैं, मुस्कुराते हैं, तालियां ना भी बजाएं पर आप मुस्कुराते चेहरे देखेंगे, आप देखेंगे कि उनको ये पसंद है कि उनका कैंडिडेट इंडिविजुअल अटैक करे। तो इससे क्या हो रहा है कि जब आप सड़क पर उतरते हैं और आप देखते हैं कि लोगों की पसंद क्या है, तो लोगों में बहुत डर है और लोग बहुत स्ट्रांगली डिफेंड करते हैं उस कैंडिडेट को जिसको वो पसंद करते हैं। उनको ये सही नहीं लगता कि कमला हैरिस के लिए ये कहा जाए कि वो तो डिफ़ॉल्ट में रेस में आ गई और इससे पहले तो उनका कोई चांस नहीं था, इसलिए उन्होंने ये मौका जैसे कि ठीक से हासिल नहीं किया है।
जी दिव्या।
और दूसरी तरफ उन्हें लगता है कि ट्रंप को प्रोग्रेसिव ना कहना भी एक बहुत गलत बात है।
हम्म।
तो जो भी नतीजा हो, इस वक्त देश बहुत बटा हुआ है।
जी। शुक्रिया दिव्या इस पूरी जानकारी के लिए। तो चुनाव के लिए गिने चुने अब दिन बाकी रह गए हैं और इस दौरान होने वाली हर हलचल को हम बीबीसी दुनिया में आपके लिए लाते रहेंगे। एक जंग जो लगभग ढाई साल से चल रही है, रूस और यूक्रेन के बीच जारी ये संघर्ष कब थमेगा कहा नहीं जा सकता। हालात ऐसे हैं कि कुछ मोर्चों पर कभी रूस हावी हो जाता है तो कभी यूक्रेन। इस बीच बीबीसी को पता चला है कि रूसी सेना यूक्रेन के आम लोगों को ढूंढकर ड्रोन से निशाना बना रही है। यूक्रेन के अधिकारियों ने कहा है कि बीते तीन महीनों में ऐसे हमलों में कम से कम तीस लोग मारे गए हैं और चार सौ से ज़्यादा लोग घायल हुए हैं। हालांकि इन आरोपों पर जब बीबीसी ने रूसी सेना से प्रतिक्रिया मांगी तो उनका कोई जवाब नहीं आया। देखिए बीबीसी संवाददाता योगिता लिमय की यूक्रेन के खेरसों से ये रिपोर्ट, जिसके कुछ हिस्से आपको परेशान कर सकते हैं।
गोलाबारी से पहले ही तबाह हो चुके शहर पर एक और गोला दागा गया, पर अब खेरसों और ज्यादा खतरे का सामना कर रहा है। ड्रोन से बनाए गए इस डरावने वीडियो में देखा जा सकता है कि रूसी ड्रोन किस तरह से आम लोगों को निशाना बना रहे हैं। बीबीसी ने इस बात की पुष्टि की कि ये खेरसों ही है। ऐसे कई वीडियो रूसी मैसेजिंग ऐप्स पर शेयर किए गए थे। यूक्रेन कहता है कि उसके पास इस बात के सबूत हैं कि आम नागरिकों को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है।
А я даже не знаю, как вам так всем показать.
खेरसों के बाहर एक सुरक्षित इलाके में हम दिमित्रो नाम के वॉलंटियर से मिले। दिमित्रो उन 400 लोगों में से एक हैं जो ऐसे हमलों में घायल हुए। उन्होंने हमें जमीन से बनाया गया एक वीडियो दिखाया। इस वीडियो में एक रूसी ड्रोन को एक बस स्टॉप के ऊपर आते हुए देखा जा सकता है और फिर ये बम गिरा देता है। एक आदमी चिल्लाया, क्या सब लोग सही सलामत हैं? वीडियो में देखा जा सकता है कि दिमित्रो का खून बह रहा है।
Вище, ну,
दिमित्रो बीबीसी को बताते हैं कि धमाके से उनके कान का पर्दा फट गया और बम का एक टुकड़ा अब भी उनके सर में फंसा है। दर्जनों आम नागरिक मारे गए हैं। पेशे से दुकानदार सरही पड़ोसी से बात कर रहे थे, तभी घर के पीछे एक बम गिरने से वो बुरी तरह घायल हो गए। सरही और एंजेला की शादी को बत्तीस साल हो गए थे। एंजेला ने उन्हें मरते हुए देखा।
Под левую лопатку
जब उन्हें ड्रोन की आवाज आई तो उन्होंने पेड़ के पीछे छिपने की कोशिश की, पर हमला तेजी से हुआ। बम का टुकड़ा सीधे उनके दिल में घुस गया। वो बहुत अच्छे इंसान थे। क्या रूसियों ने ऐसे लड़ने का फैसला किया है कि वो सड़क पर चल रहे आम नागरिकों को मारेंगे?
и оставить его.
बीबीसी की टीम को शहर में आगे बढ़ने के लिए गाड़ी की रफ्तार तेज करनी पड़ी ताकि ड्रोन्स पीछा न कर पाएं। एक सहायता केंद्र पर हमने देखा कि सभी लोग पेड़ों के नीचे छिपे हैं और फिर वो जल्दी से अंदर चले गए। ये लोग जरूरत पड़ने पर ही घर से निकलते हैं ताकि खाना और दवाइयां जमा करके रख सकें। ये लोग हर वक्त ड्रोन हमले के डर में जी रहे हैं।
Людей кинуть зараз же страшно.
हमारी हालत बहुत ख़राब है। मैं यहाँ इसलिए आ पाई क्योंकि आज धुंध नहीं थी, नहीं तो मैं घर से नहीं निकल पाती। हर दिन बसों पर हमले हो रहे हैं, ड्रोन्स हम पर बम गिरा रहे हैं।
Ночуємо, спимо ми всі там четвером в одній кімнаті. Ну що?
कोने में ही लगा एक डिवाइस बाहर ड्रोन की मौजूदगी का पता चलने पर आवाज करता है।
There are three drones
इस वक्त हमारे ऊपर तीन ड्रोन्स हैं और खेरसों में हर वक्त ऐसा ही माहौल रहता है। आप किसी भी वक्त घर से बाहर निकलें, आपके दिखते ही ड्रोन से हमला होने का डर बना रहता है। तोपों के हमले का भी खतरा है। इस शहर में छिपने की बहुत ही कम जगह बची है और लोग इस खतरनाक माहौल में भी रह रहे हैं और काम कर रहे हैं।
and operating in.
शहर से बाहर निकलते वक्त बीबीसी को आम लोगों पर हमले होने के सबूत दिखाई दिए। एक बम ने इस गाड़ी की छत तब उड़ा दी जब ओलेना को इसमें बैठे कुछ ही मिनट हुए थे।
Тому я буду його восстанавливати.
इस हमले से वो हिल गई हैं और गुस्से में हैं।
Де Бо я не схожа на воєнну, трактор теж не воєнний.
क्या मैं एक सैनिक लगती हूँ? मेरी गाड़ी सेना की गाड़ी की तरह नहीं दिखती।
Просто жителька міста.
क्या वो ये देख नहीं सकते?
Невже цього не бачать?
उन्हें डर है कि हालात और खराब होंगे क्योंकि सर्दी का मौसम आने वाला है। तब पेड़ों पर पत्ते नहीं बचेंगे और छिपने की जगह और कम हो जाएगी। बीबीसी संवाददाता योगिता लिमय की रिपोर्ट।
और बात एक दूसरी जंग की जो एक साल से भी ज्यादा वक्त से चल रही है। इजरायली लड़ाकू विमानों ने लेबनान की राजधानी बेरूत के दक्षिणी हिस्से को लगभग एक हफ्ते बाद फिर निशाना बनाया। इजरायली लड़ाकू विमानों ने बीती रात बेरूत में बम बरसाए।
इजरायली सेना ने कहा कि वो हिजबुल्लाह के ठिकानों और उनकी संपत्ति को निशाना बना रही है। हमलों के बाद आज सुबह ऐसा मंजर था। इन हमलों के बाद अमेरिका ने फिर से कूटनीति का सहारा लेते हुए ग़ज़ा और लेबनान में संघर्ष विराम को लेकर बातचीत शुरू की। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कहा कि मध्यस्थों के बीच लेबनान में संघर्ष विराम को लेकर सकारात्मक बातचीत हुई। हालाँकि लेबनान के प्रधानमंत्री नजीब मिकाती ने आरोप लगाया है कि इसराइल हिजबुल्लाह के साथ शांति के लिए की जा रही कोशिशों को लेकर गंभीर नहीं है। दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति joe biden को मध्य पूर्व से जुड़े मामलों पर सलाह देने वाले दो अधिकारी इसराइल आए थे। उन्होंने इजरायली अधिकारियों से हिजबुल्लाह के साथ संघर्ष विराम पर बातचीत की और फिर वापस अमेरिका चले गए। इसके बाद इजरायली प्रधानमंत्री बिन्यामिन netanyahu ने कहा कि किसी भी समझौते में ये पक्का कर लिया जाना चाहिए कि लेबनान की ओर से कोई खतरा महसूस होने पर इसराइल उसका जवाब दे सकता है। वहीं gaza में भी संघर्ष विराम ना होने की वजह से हालात दिन ब दिन बिगड़ते जा रहे हैं। संयुक्त राष्ट्र का कहना है कि gaza में बच्चे उस जंग की भारी कीमत चुका रहे हैं, जिसे शुरू करने में उनका कोई कसूर नहीं है। बच्चों के लिए काम करने वाली संयुक्त राष्ट्र की एजेंसी का कहना है कि यहाँ रहने वाले तकरीबन 10 लाख बच्चों की मानसिक सेहत पर असर पड़ा है और उनकी देखभाल करना ज़रूरी है। वहीं gaza के स्वास्थ्य मंत्रालय का कहना है कि इस संघर्ष में अब तक चौदह हज़ार से ज़्यादा बच्चे मारे जा चुके हैं। इसराइल, बीबीसी और दूसरे अंतर्राष्ट्रीय मीडिया को gaza के अंदर अकेले जाने और रिपोर्ट करने की इजाज़त नहीं देता। फिर भी gaza में ली गई एक छोटी बच्ची की तस्वीर के पीछे की कहानी पता की बीबीसी संवाददाता फरगल कीन ने।
सब बिखरे हुए हैं, क्योंकि इसराइली सेना ने उन्हें ऐसा करने को कहा है। मौत हर तरफ है। और फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या हैं, आपकी उम्र क्या है, आपको जाना ही होगा। एक हफ्ता पहले शायद किसी इसराइली सैनिक ने यह तस्वीर खींची होगी। इसराइली सेना ने इनके पास हथियार होने और हमास से जुड़े होने के शक में कपड़े उतरवा कर तलाशी ली। इनमें कुछ बुजुर्ग भी थे। मगर बाईं ओर देखिए, भीड़ में ये छोटी सी बच्ची जो सैनिकों से दूसरी ओर देख रही है, वो कौन थी? उसके साथ क्या हुआ? ये थी साढ़े तीन साल की जूलिया अबू वर्दा। ये तस्वीरें इसराइली चेक पॉइंट पर हुए एनकाउंटर से ठीक पहले सितंबर के महीने में ली गई थीं। इसके बाद उन्हें आदेश दिया गया। जब तस्वीर ली गई, उसके एक हफ्ते बाद हमारे सहयोगी ने gaza शहर में जूलिया को ढूंढ निकाला। परिवार के जहन में वो यादें अब भी ताज़ा हैं।
كان في جنود على الدبابات.
इजरायली सैनिक टैंकों और जमीन पर मौजूद थे। वो लोगों के पास आए और उनके सर से थोड़ा ऊपर हवा में गोलियां चलाने लगे। गोलीबारी के दौरान लोग एक दूसरे से धक्का मुक्की कर रहे थे।
كانت الناس كلها تزق في بعض هذا وقت إطلاق النار.
वो जहन्नुम बन चुके जबालिया से भागने की कोशिश कर रहे थे। एक ऐसी जगह जहां अब जिंदा बचे रहना नामुमकिन सा हो गया है।
شفنا دمار.
हमने तबाही देखी और जमीन पर हर तरफ लोगों की लाशें थी। उन्होंने हम पर बंदूक तानी हुई थी और बैठे रहने का ऑर्डर दिया था। वो बहुत बुरा वक्त था।
ऐसा नहीं है कि ग़ज़ा में बच्चे वक्त से पहले बड़े हो रहे हैं। मसला यह है कि वहां वक्त और माहौल ही नहीं बदल रहा। वो फंसे हुए हैं। हर नया दिन बीते दिन जैसा है और ये तनाव उनके अंदर जमा हो रहा है। सड़क पर खेल रहे जूलिया के सात साल के भाई की एक इसराइली ड्रोन हमले में मौत हो गई।
طبيعية كانت يعني تجري وتلعب وهذا.
ये सामान्य बात थी, वो खेला करती थी, पर अब जब भी बमबारी होती है वो इशारा करके बताती है कि प्लेन है। वो ऊपर देखती है और ड्रोन की तरफ इशारा करते हुए कहती है कि वो हमारे ऊपर से गुजर रहे हैं।
ऐसी जगह पर जूलिया को खुशनसीब कहना ज्यादती होगा, पर वो इस मामले में खुशकिस्मत हैं कि उनका परिवार उनके साथ खड़ा है।
جوليا إيش؟
यरूशलेम से बीबीसी संवाददाता फर्गल कीन की रिपोर्ट।
यूएन का कहना है कि gaza में लाखों लोगों पर भूखमरी का खतरा मंडरा रहा है। वहीं दूसरी ओर इसराइल में कई परिवार ऐसे हैं जो बीते साल अक्टूबर से हमास के बंधक बने अपनों की घर वापसी का इंतजार कर रहे हैं। और कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे सीधे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट बी बी सी सारिका। आज के लिए इतना ही। बीबीसी दुनिया के साथ हम न्यूज़ 24 पर फिर हाजिर होंगे सोमवार से शुक्रवार तक रात 10 बजे से।